दोस्तो आज हम आपको वास्तु सास्त्र से जुड़ी कुछ ऐसी बाते बताएंगे जिनके बारे में आपके लिए जानना बहुत जरूरी है वास्तु सास्त्र के अनुसार कभी गभी घर में कुछ ऐसी चीजे हो जाती है जिनका उपाई करना बहुत जरूरी है वास्तु के अनुसार घर में होने वाले कई कारियों को असुब माना जाता है ऐसे में आपको इन बातों का खास दियान रखना चाहिए इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि यदि आपके घर में अचानक ये चीजे दीखने लगे तो आपको सतर्क यानि सावदान होने की जरूरत है सबसे पहले सबसे पहले तो हम आपको बता दे कि वास्तु के ने उसार यदि घर में काले चुहों की संख्या अचानक बढ़ जाए तो ये इस बात का संकेत है कि आपके घर में कोई बड़ा नुकसान हो सकता है दूसरा इसके अलावा यदि घर के दर्वाजों, अल्मारियों और खिरिकियों में दीमक लग जाए तो घर में मदुमकी का च्था बन जाए तो ये इस बात का संकेत है कि आपके घर में कुछ असुब हो सकता है जी हाँ, वैसे तो मदुमकी का च्था होने से घर के लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है लेकिन ये अब सकुन भी माना जाता है तीसरा, वास्तुक एनुसार ऐसा कहा जाता है कि यदि घर में काली चीटिया आ जाए तो इससे घर में काफी बरकत होती है मगर वहीं यदि घर में लाल चिटिया आ जाए तो ऐसा कहा जाता है कि यह किसी हानी का संकेत है इसलिए यदि घर में लाल चिटिया दिखाई दे तो फोरां सावदान हो जाए चौथा वास्तु के अनुसार उत्तर दिशा को काफी सुब माना जाता है इसलिए ऐसा कहा जाता है कि यदि घर की उत्तरदिशा सापसूत्री हो तो घर में धन का आगमन होता है वहीं अगर घर की उत्तरदिशा खाली हो और गंदी हो तो इसे सुब नहीं माना जाता